हाय एवरीवन, क्या हाल चाल आप सबके। मेरा नाम है संचित और आप देख रहे हैं CA knowledge portal. So finally ICAI की ऑफिशियल अनाउंसमेंट आ गई है CA फाइनल और CA Foundation रिजल्ट्स के बारे में। टेंथ ऑफ फरवरी डेट फिक्स की गई है जब दिसंबर 2021 स्टूडेंट्स का रिजल्ट आएगा। मेरे को एक्सपेक्टेशन है कि आफ्टरनून या इवनिंग तक का रिजल्ट आ जाएगा। एंड इसके बाद इंटर की भी उम्मीद है फिफ्टींथ ऑफ फेब तक, ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आई है बट उम्मीद है फिफ्टींथ ऑफ फेब तक इंटर का भी रिजल्ट आ जाएगा। अब ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूं, जैसी रिजल्ट की ऑफिशियल अनाउंसमेंट आई है मेरे पास काफी सारे मैसेजेस आए हमारे स्टूडेंट्स के, कुछ बच्चे जो मुझसे Instagram पे कनेक्टेड है कि सर बहुत डर लग रहा है रिजल्ट का, सर क्या करें क्या ना करें। तो I thought of making a short video to discuss three things that we can do to avoid in आखिरी एक दो दिन की टेंशन, क्योंकि मैं बहुत सारे बच्चों से मिलता हूं जो आखिरी इन दो तीन दिनों के अंदर तो पूरा होश उड़ जाते हैं उनके। तो दो तीन चीजें जो आपको ध्यान में रखनी है आखिरी दो तीन दिन बिफोर द रिजल्ट, ये चीजें नहीं करनी, खासकर रिजल्ट वाले दिन तो बिल्कुल मत करना इनको। पहली चीज, don't run after statistics. Statistics sir, आप सब आज की डेट में मैंने देखा है सबसे, मैंने कल एक लाइव सेशन लिया था प्री रिजल्ट डिस्कशन करने के लिए, और वहां पर एक क्वेश्चन जो सबसे ज्यादा मुझे मिला वो है, सर पास परसेंटेज क्या होएगी इस समय, क्या सर इस सब्जेक्ट के अंदर ग्रेस मार्क्स मिलेंगे, क्या ऐसा होगा क्या वैसा होगा। Although I answer this questions, क्योंकि बच्चे बार बार पूछ रहे हैं तो आंसर तो करना है, बट इस तरह के जब आप डेटा इकट्ठा करना शुरू कर देते हो ना, अलग अलग यूट्यूब चैनल्स पे जाकर अलग अलग फैकल्टी से पूछ रहे हो कि इस बार रिजल्ट आपके हिसाब से कैसे आएगा, या कुछ वीडियोस देखने लग जाते हो जहां पर पिछली दस बार का एनालिसिस कर रखा है, दिसंबर 2020 में ऐसा आया था, दिसंबर 2019 में ऐसा आया था। इस तरह से जब आप स्टैटिस्टिक्स एनालाइज करने लग जाते हो तो लेट मी टेल यू, आप एक्सपेक्टेशंस बांधने लग जाते हो। अगर आप कोई ऐसी वीडियो देखोगे जहां पर लिखा होगा रिजल्ट इस बार बहुत बढ़िया आने वाला है, आप खुश हो जाओगे। अगली वीडियो देखोगे इस बार का रिजल्ट सबसे बेकार आने वाला दिसंबर 21 के अंदर आज तक के सबसे मुश्किल पेपर हुए हैं, इस तरह की कोई वीडियो देखोगे तो तुम्हारा दिल बैठ जाएगा, which is ultimately not going to help you in any way. उस वीडियो के अंदर जिसने बोला रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा वो भी ट्रू नहीं है, और जिसने ये बोला कि रिजल्ट बहुत बेकार आया वो भी ट्रू नहीं है, क्योंकि फ्रैंकली स्पीकिंग किसी को भी नहीं पता रिजल्ट कैसे आएगा। तो ये फालतू की जो स्टैटिस्टिक्स वीडियोस होती हैं, मतलब I don't blame the people who are making this videos, क्योंकि बच्चे पूछते हैं तो अल्टीमेटली सामने वाले को जवाब देना पड़ता है। मैंने भी अपने लाइव सेशन के अंदर जवाब दिया, बट इस तरह की वीडियोस और इस तरह के क्वेश्चंस के आंसर ढूंढना बंद करो, कोशिश ही मत करो। स्टैटिस्टिक्स के पीछे भागोगे, लास्ट में क्या हुआ, पिछली बार क्या हुआ, सिर्फ टेंशन बढ़ेगी, क्योंकि आप कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेशन बांध लोगे। अगर लेट मी टेल यू, आपका रिजल्ट अगर आईसी नेशन वाइड रिजल्ट लो भी रहा ना, तो भी अगर आपके पेपर अच्छे हुए आप क्लियर कर जाओगे, टेंशन वाली बात नहीं। तो स्टैटिस्टिक्स नहीं देखने, सबसे वाली पहली बात। फिर दूसरी चीज, ये जो सेकंड पॉइंट है ना, expectations, keep your expectations under control, ये उन बच्चों के लिए ज्यादा रेलेवेंट है जिनको ये तो लग रहा है कि हम पास हो जाएंगे, बट जो रैंक की उम्मीद लगाए बैठे हैं, जो उम्मीद लगाए बैठे हैं मेरे इस सब्जेक्ट में इतने मार्क्स आएंगे एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब ऐसे बच्चों को मैं एक्सपेक्टेशंस अपनी कंट्रोल में रखने के लिए इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि कई बार क्या होता है, रिजल्ट वाले दिन आपने एक्सपेक्टेशन बांध रखी है मेरी रैंक आएगी, आपने एक्सपेक्टेशन बांध रखी है इस सब्जेक्ट में मेरे 80 मार्क्स आएंगे, बाय चांस रिजल्ट वाले दिन उस दिन आपके उतने मार्क्स नहीं आए, आप पास हो गए, आप क्लियर कर गए, मगर उतने मार्क्स नहीं आए। तो होता क्या है, instead of enjoying your victory, instead of enjoying your success, आप टेंशन लगाए बैठे हो क्योंकि आपने एक्सपेक्टेशन ज्यादा लगा रखी थी। और ये एक्सपेक्टेशन मैं आपको बताऊं, कहीं ना कहीं आपने नहीं लगाई होती, आपके आसपास की सराउंडिंग्स ने आपके दिमाग में घुसा दी होती है। मैं आपको अपना पर्सनल एग्जांपल देता हूं। मैंने सीपीटी के लेवल पे, CA Foundation के लेवल पे, CS Foundation, CS Inter के लेवल पे हर स्टेज पे रैंक ली थी। तो अल्टीमेटली हुआ क्या था, I was surrounded by a group of people जिनको उम्मीद थी, उन लोगों को उम्मीद थी मुझसे कि मैं रिजल्ट, मैं रैंक लाऊंगा। मुझे खुद को भी अपने आप से उम्मीद होने लग गई मैं रैंक लाऊंगा, पेपर भी अच्छे हुए थे। तो CA Final का जब मेरा रिजल्ट आया, ये आठ साल नौ साल पुरा-, सात आठ साल पुरानी बात है कि जब रिजल्ट आया उस दिन मैंने पहले अटेम्प्ट में सीए क्लियर कर ली, मार्क्स, मार्क्स भी डिसेंट इनफ आए, मगर मेरी रैंक नहीं आई CA Final में। मतलब मैं पहले अटेम्प्ट में क्लियर कर चुका हूं, मेरी एज साढ़े बाईस साल है, मैं साढ़े बाईस साल की उम्र में सीए बन चुका हूं। Instead of enjoying this fact मैं टेंशन में बैठा हूं क्योंकि अब मैं उन दुनिया के लोगों को कैसे जवाब दूंगा कि मेरी रैंक नहीं आई है। मैं आज अपने बारे में जब सोचता हूं ना, हंसी आती है मुझे, क्योंकि what if अगर वो फाइनल में रैंक भी आ जाती, क्या आज मेरा सिनेरियो डिफरेंट होता? क्या आज सात सालों में मैंने किया, सात आठ साल बाद जिस स्टेज पे मैं, क्या डिफरेंट होता? The answer is no, absolutely कोई डिफरेंस ना होता। मैं आज जाऊं मैं वहीं पर होता, मगर उस दिन, वो दिन जब मैं सीए बना, उस दिन मैंने अपनी एंजॉयमेंट को छोड़कर इस टेंशन में डाल दिया क्योंकि कुछ आउटसाइड फोर्सेस ने मुझसे एक्सपेक्टेशंस बांध रखी थी और उन एक्सपेक्टेशंस को मैं पूरा नहीं कर पाया। Means everything is you know artificial. आप आर्टिफिशियल एक्सपेक्टेशन बांध रहे हो, वो पूरी नहीं हो रही, जिस वजह से आप अपनी एक्चुअल सक्सेस को एंजॉय नहीं कर पा रहे हो। तो इस चीज का ध्यान रखना, एक्सपेक्टेशंस फालतू की अपने से मत बांधो। हाँ भाई, सीए के अंदर पास होना है, that should be the minimum expectation, उससे ऊपर एक्सपेक्टेशन अपने से मत बांधना, फालतू में टेंशन बढ़ाओगे और अपने सक्सेस को एंजॉय भी नहीं कर पाओगे। तीसरी चीज मैं आपके साथ बात करने वाला हूं वो ये है, सबसे बड़ा डर अपने आप से पूछो, क्या डर इस चीज से लग रहा है कि मैं फेल हो जाऊंगा तो मेरा मेहनत खराब हो जाएगी, मैं आ, क्या कहते हैं वो सारे एफर्ट्स खराब हो जाएंगे, वो सारी चीजों से हम ओवरकम कर लेते हैं बहुत जल्दी। हमने अब सेक्रीफाइसेस करी हैं, हम सबने सेक्रीफाइसेस करे हैं एग्जाम के लिए, वो सारी चीजें आप फिर भी एक मिनट के लिए अपने आप को मना लेते हो। सबसे बड़ा डर पता क्यों लगता है फेलियर से? क्योंकि आपके आसपास कुछ ऐसे रिलेटिव्स होंगे, कुछ ऐसे सो कॉल्ड फ्रेंड्स होंगे जिनके बारे में सोचकर आपको डर लग रहा है कि ये क्या बोलेगा, ये वो क्या बोलेगा, वो हंसेगा, वो तुम पे ये बोलेगा, अरे इस मैंने हमने तो पहले बोला था इससे सीए नहीं हो पाएगी। इस टेंशन के मारे में वो क्या कहेंगे, उसके वजह से आपके दिमाग में ये सारा कुछ चल रहा है।
एक चीज अपने दिमाग से निकाल दो, ना सिर्फ सीए जर्नी में बल्कि वैसे भी लाइफ के अंदर आपके एफर्ट से सिर्फ आपको फर्क पड़ना चाहिए और हद से हद आपकी, आपकी इमीडिएट फैमिली को फर्क पड़ना चाहिए। आपकी इमीडिएट फैमिली के बाहर जो भी हैं वो आपके बारे में क्या कहते हैं, क्या सोचते हैं, क्या फर्क पड़ता है? क्या उनको आपके स्ट्रगल के बारे में पता है? क्या उनको पता है कि आपने सीए के एग्जाम देने के लिए क्या-क्या सेक्रीफाइसेस करे, कौन-कौन सी पार्टीज आपने मना करी, कौन-कौन सी टाइम्स आपके दोस्त घूमने जा रहे थे मना करा, कौन-कौन सी रातों को आपने नींद सेक्रीफाइस करी। मन हमारा भी कर रहा था रजाई के अंदर सो जाएं दिसंबर के महीने में, बट हम पढ़ रहे थे। वो सारे सेक्रीफाइस वो सारे लोग कभी भी अप्रिशिएट नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनको पता ही नहीं है। तो अल्टीमेटली ना, just be answerable to yourself and your family members. And I sincerely feel कि जब भी कोई बच्चा सीए करने उतरता है ना, उसके फैमिली मेंबर्स कहीं ना कहीं सपोर्टिव ही होते हैं। 95% केसेस में फैमिली मेंबर्स तो सपोर्टिव मिलेंगे, and your immediate family, immediate family members and you yourself, that's the only thing that matters. तो वो सारे सो कॉल्ड लोग जिनके बारे में आप सोच रहे हो ना कि वो क्या कहेगा, वो क्या कहेगा, छोड़ो ना। लाइफ में आपको पता भी नहीं वो इंसान कल को आपको फिर से मिलेगा या नहीं मिलेगा, वो आपके मैटर भी करता है या नहीं करता। आज जो बच-, जिन लोगों के साथ मैं मिलके सीए करता था, आज मैं उनको जानता भी नहीं हूँ, टू बी वेरी ऑनेस्ट। मेरी उनसे सालों से बात भी नहीं हुई है। और एक जमाने में मैं उनके बारे में सोचकर ये कह रहा था अरे मेरी रैंक नहीं आई और मैंने अपना मजा खराब कर दिया। डोंट डू दिस मिस्टेक्स जो हमने अपनी लाइफ में कर रखी हैं। बस हम तो यही बोलेंगे, and all the very best for your exam result. Result मैं उम्मीद करता हूं हर किसी का बहुत अच्छा आएगा, आपकी मेहनत के हिसाब से आपको मार्क्स मिलेंगे। एंड जैसे ही आपका रिजल्ट आए, do share your result with us WhatsApp के ऊपर एंड Instagram आईडी के ऊपर। Will be waiting for result. All the very best, take care, bye bye. I see, I will see you after the result with new videos.